महाभारत में आपने सिर्फ चक्रव्यूह का ही नाम सुना होगा, लेकिन महाभारत के युद्ध में कई प्रकार के व्यूह रचना का उल्लेख मिलता है। युद्ध को लड़ने के लिए पक्ष या विपक्ष अपने हिसाब से व्यूह रचना करता था। व्यूह रचना का अर्थ है कि किस तरह सैनिकों को सामने खड़ा किया जाए। आसमान से देखने पर यह व्यूह रचना दिखाई देती है। जैसे क्रौंच व्यूह है तो आसमान से देखने पर क्रौंच पक्षी की तरह सैनिक खड़े हुए दिखाई देंगे। इसी तरह चक्रव्यूह को आसमान से देखने पर एक घूमते हुए चक्र के समान सैन्य रचना दिखाई देती है। आओ दोस्तों, Local Journey चैनल के इस वीडियो में जानते हैं कुछ खास व्यूह रचनाओं के बारे में। वीडियो को आखिर तक जरूर देखना और पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करना। गरुड़ व्यूह। दोस्तों, गरुड़ पक्षी का चित्र तो देखा ही होगा आपने। यह विशालकाय पक्षी भगवान विष्णु का वाहन है। युद्ध में सैनिकों को विपक्षी सेना के सामने इस तरह पंक्तिबद्ध खड़ा किया जाता है जिससे आसमान से देखने पर गरुड़ पक्षी जैसी आकृति दिखाई दे। इसे ही गरुड़ व्यूह कहते हैं। महाभारत में इस व्यूह की रचना भीष्म पितामह ने की थी। क्रौंच व्यूह। क्रौंच सारस की एक प्रजाति है। इस व्यूह का आकार इसी पक्षी की तरह होता था। महाभारत में इस व्यूह की रचना युधिष्ठिर ने की थी। मकरव्यूह। प्राचीन काल में मकर नाम का एक जलचर प्राणी होता था। मकर का सिर तो मगरमच्छ की तरह, लेकिन उसके सिर पर बकरी के सींगों जैसे सींग होते थे। मृग और सांप जैसे शरीर, मछली या मोर जैसी पूंछ और पैंथर जैसे पैर भी होते थे। वैदिक साहित्य में अक्सर तिमिंगिला और मकर का साथ साथ जिक्र होता है, लेकिन संभवतः इस व्यूह रचना का तात्पर्य मगर से होगा, मकर से नहीं। महाभारत में इस व्यूह की रचना कौरवों ने की थी। अर्धचंद्राकार व्यूह। अर्धचंद्र का अर्थ तो आप समझते ही हैं। सैन्य रचना जब अर्धचंद्र की तरह होती थी तो उसे अर्धचंद्राकार व्यूह रचना कहते थे। इस व्यूह की रचना अर्जुन ने कौरवों के गरुड़ व्यूह के प्रत्युत्तर में की थी। मंडलाकार व्यूह। मंडल का अर्थ गोलाकार या चक्राकार होता है। इस व्यूह का गठन परिपत्र रूप में होता था। महाभारत में इस व्यूह की रचना भीष्म पितामह ने की थी। इसके प्रति उत्तर में पांडवों ने व्रज व्यूह की रचना कर इसे भेद दिया था। चक्रव्यूह। चक्रव्यूह को आसमान से देखने पर एक घूमते हुए चक्र के समान सैन्य रचना दिखाई देती है। इस चक्रव्यूह को देखने पर इसमें अंदर जाने का रास्ता तो नजर आता है, लेकिन बाहर निकलने का रास्ता नजर नहीं आता। आपने स्पाइरल देखा होगा, बस उसी तरह का यह होता है। महाभारत में इस व्यूह की रचना गुरु द्रोण ने की थी। चक्र शकट व्यूह। महाभारत युद्ध में अभिमन्यु की निर्मम हत्या के बाद अर्जुन ने शपथ ली थी कि जयद्रथ को कल सूर्यास्त के पूर्व मार दूंगा।
तब गुरु द्रोणाचार्य ने जयद्रथ को बचाने के लिए इस व्यूह की रचना की थी, लेकिन भगवान श्री कृष्ण की चतुराई से जयद्रथ उस व्यूह से निकलकर बाहर आ गया और मारा गया। वज्र व्यूह। वज्र एक तरह का हथियार होता है। ये दो प्रकार का होता था, कुलिश और अशानी। इसके ऊपर के तीन भाग तिरछे टेढ़े बने होते हैं, बीच का हिस्सा पतला होता है, पर यह बड़ा वजनदार होता है। इसका आकार देखने में इंद्रदेव के वज्र जैसा होता है। महाभारत में इस व्यूह की रचना अर्जुन ने की थी। ओर्मी व्यूह। पांडवों के वज्र व्यूह के प्रति उत्तर में भीष्म ने ओर्मी व्यूह की रचना की थी। इस व्यूह में पूरी सेना समुद्र के समान सजाई जाती थी। जिस प्रकार समुद्र में लहरें दिखाई देती है, ठीक उसी आकार में कौरव सेना ने पांडवों पर आक्रमण किया था। श्री नगात का व्यूह। कौरवों के ओर्मी व्यूह के प्रति उत्तर में अर्जुन ने श्री नगात का व्यूह की रचना की थी। ये व्यूह एक भवन के समान दिखाई देता था। संभवतः इसे ही तीन शिखरों वाला व्यूह कहते होंगे। इसके अलावा सर्वोत्तभद्र और सुपर्ण व्यूह का भी उल्लेख मिलता है। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक शेयर करने के साथ साथ कमेंट में ज़रूर बताना कि वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।